आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies and nature's treasure में आपका स्वागत है। मित्रों, आज हरड़ की बात करेंगे। हरड़ Haritaki Terminalia chebula Combretaceae family का ये प्लांट है। यह त्रिफला का भी मुख्य घटक है। ऐसा पौराणिक मान्यता के अनुसार बताया जाता है कि इंद्र देवता जब अमृत का पान कर रहे थे तो उसकी कुछ बूंदें पृथ्वी पर गिर गई और हरड़ की उत्पत्ति हो गई। माँ के दूध के बाद जो सबसे ज़्यादा नवजात शिशु को पोषण देने वाला होता है तो वह हरड़ होती है। इसके अंदर छह रस पाए जाते हैं और यह विशेष उपयोगी है, एक रसायन है, एंटी एजिंग इसकी प्रॉपर्टीज़ हैं। इसके अंदर tannic acid, gallic acid, chebulinic acid और एंथ्राक्विनोन ग्लाइकोसाइड पाया जाता है, जिसके कारण यह laxative का कार्य करता है। विभिन्न प्रकार के amino acids, phosphoric acids, succinic acids और माइक्रो और मैक्रो मिनरल का जो अमलगमेशन है, यह body के विभिन्न प्रकार के एंजाइम्स को रेगुलेट करने, एडेप्टोजन का कार्य करने में सहायक होता है। साथियों, अगर अर्श की समस्या हो तो इसका लेप लगाना चाहिए। दांतों में गम ब्लीडिंग की समस्या हो या दांत हिलते हों या पायरिया की समस्या हो तो हरड़ चूर्ण का सेवन भी करना चाहिए और मंजन भी करना चाहिए। अगर शूल युक्त अर्श की समस्या हो तो गुड़ मिलाकर हरड़ का सेवन करना चाहिए और बलवर्धन के लिए, एंटी एजिंग के लिए आप हरड़ को घी में भून लीजिए और इसका चूर्ण बना लीजिए और घी के साथ ही इसका सेवन करना चाहिए। बल प्राप्त होता है, महान औषधि है। कुष्ठ की समस्या हो तो तिल के तेल को हरड़ डालकर सिद्ध कर लेना चाहिए और तिल के तेल को सिद्ध करने के बाद उसको कुष्ठ व्रण पर लगाना चाहिए। साथ ही साथ शोधित की हुई हरड़ का चूर्ण भी सेवन में लाना चाहिए। जॉइंट पेन की समस्या हो तो एरंड के तेल को हरड़ डालकर सिद्ध कर लेना चाहिए और जॉइंट की मालिश करनी चाहिए और साथ ही साथ हरड़ के चूर्ण का सेवन हमें ले करते रहना चाहिए। यह एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज इसकी होती हैं। हेलिकोबैक्टर पाइलोरी का जो इन्फेक्शन होता है वह अल्सर कॉज करता है, गैस्ट्राइटिस की समस्या करता है और अगर लंबे समय से ये हेलिकोबैक्टर पाइलोरी का इन्फेक्शन बना रहे तो यह कैंसर तक कॉज कर सकता है। इसकी इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए भी विशेष उपयोग में आता है। ख़ास तौर से एचआईवी के पेशेंट में अगर इम्यूनिटी कम हो गई है तो यह उसमें भी इम्यूनिटी बढ़ाने का सामर्थ्य रखता है। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन हो, चाहे ब्लड में कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ गया हो, चाहे हाइपरटेंशन की समस्या हो, उन सब का ये आसानी से निदान करता है। विभिन्न प्रकार के कैलकुलाई हों, चाहे रीनल कैलकुलाई हो, चाहे वेसिकल कैलकुलाई हो, दोनों को यह रेमिडिएट करता है। यह सर में होने वाले दर्द, आँखों में होने वाली जलन या कंजक्टिवाइटिस की समस्या हो तो इसके शीत फांट से आँखों को धोना चाहिए। थायराइड को भी यह नॉर्मल करता है, थायराइड में भी विशेष लाभकारी है। यह भूख को बढ़ाने वाला, डायबिटीज़ को कंट्रोल करने वाला, स्किन की समस्याओं को निवारण करने वाला, मलेरिया या रेमिटेंट फीवर की समस्या हो तो उसको ये दूर करने वाला होता है। विशेष उपयोगी यह प्लांट है। साथियों, ध्यान ये रखना है, प्रेगनेंसी के समय इसका कंट्रोल्ड अमाउंट में सेवन कर सकते हैं, लेकिन डॉक्टर के परामर्श के अनुसार ही सेवन करें। ज़्यादा वीक अगर डाइजेशन हो तो इसका सेवन नहीं करना चाहिए, कई बार साइड इफ़ेक्ट्स भी आ जाते हैं। यह जानकारी अपने मित्रों के, साथियों के साथ साझा कीजिए ताकि वो भी इससे लाभान्वित हो सकें। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। इन्हीं बातों के साथ आप सभी का धन्यवाद। प्रणाम, नमस्कार।